SIP plus lump sum की स्ट्रेटजी आपको हमेशा फॉलो करनी चाहिए। मैंने कई बारी आपको ये चीज़ ज़रूर बताई है कि लमसम investment करने का लॉन्ग टर्म में जो एक्स I R R returns होते हैं, उन पे ऐसा नहीं होता कि बहुत ज़्यादा डिफरेंस हो जाता है, अनलेस कि आप मार्केट 10% करेक्ट कर गई वहां पे बहुत ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट कर दो, एक दो परसेंट की करेक्शन पे आप लमसम investment करते हो तो उससे आपको एक्स I R R terms में बहुत ज़्यादा फायदा नहीं होता। लेकिन फिर भी लमसम investment करना चाहिए SIP के साथ, इससे एक बहुत बड़ा बेनिफिट मिलता है जो कि मैं इस वीडियो में आपको समझाने वाला हूं। अगर मार्केट करेक्शन पे अगर लमसम करने का मौका मिल जाए तो वो तो सोने पे सुहागा जैसी चीज हो गई, लेकिन अगर मार्केट करेक्ट नहीं हुआ है और कहीं से एक्स्ट्रा पैसा आ गया, उसका अगले कई सालों तक जरूरत नहीं है, तो उसको भी लमसम कर देना चाहिए। और ये मैं कई बारी बोल चुका हूं, इस वीडियो में आपको थोड़ा सा कैलकुलेशन मैं दिखा देता हूं। मान लो अगर आप दस हजार रुपए की SIP कर रहे हो अगले दस साल के लिए और उस पे आपको बहुत बढ़िया ट्वेंटी परसेंट का रिटर्न एक्स I R में जनरेट हो जाता है, तो आपका जो रिटर्न बनेगा, मतलब टोटल कॉर्पस बनेगा दस साल के बाद, वह अप्रॉक्स थर्टी एट लाख रुपीस का बनेगा। दस हजार रुपए की SIP दस साल के लिए की बीस परसेंट का रिटर्न जनरेट हुआ तो अड़तीस लाख रुपए बन गए। क्लियर है? अब जरा ये सोचो कि मान लो पहले साल जब आपने SIP स्टार्ट की थी पहले साल में, उसी साल पचास हजार रुपए की एक्स्ट्रा इनकम कहीं से आपको हो गई, कहीं से बोनस आ गया या कुछ बिक गया जो जिसकी जरूरत नहीं थी घर में, वो आपने बेचा और पचास हजार रुपए एक्स्ट्रा आ गए, उसकी जरूरत है नहीं, वो तो एक्स्ट्रा है। आपने उस पैसे को लमसम कर दिया, मार्केट गिरी हुई थी नहीं गिरी हुई थी, लेकिन उस पैसे को आपने लमसम इन्वेस्ट कर दिया। तो अगले दस साल के लिए SIP के साथ साथ वो पचास हजार रुपया जो लमसम किया था वो भी इन्वेस्टेड है, तो वो पचास हजार रुपया अगले दस साल में रिटर्न एक्स्ट्रा नहीं बना, रिटर्न नहीं बढ़े, उसी बीस परसेंट के रिटर्न से ये पचास हजार रुपया भी कंपाउंड हुआ है। तो अगले दस साल में तीन लाख रुपए बन जाएंगे इस पचास हजार रुपए के। तो जहां आपका थर्टी एट लाख का कॉर्पस होता, दस साल बाद वो फोर्टी वन लाख के अप्रॉक्स बन जाता। तो बिना कुछ किए पचास हजार रुपए एक्स्ट्रा आए थे, अगर उस पैसे को खा जाते, बर्बाद कर देते, खत्म कर देते तो खत्म हो जाता, लेकिन उसको अगर इन्वेस्ट कर दिया तो तीन लाख रुपए का कॉर्पस में आपकी बढ़ोतरी हो गई। मान लो अगले साल, जैसे इस साल SIP स्टार्ट की, इस साल पचास हजार रुपए एक्स्ट्रा कहीं से आए थे, लमसम कर दिया, अगले साल दूसरे साल में एक लाख रुपए की कहीं से इनकम आ गई, कहीं से कुछ आ गया, आपकी सैलरी में इंक्रीज या हुआ या आपने जॉब स्विच किया तो आपको कुछ मिला, कुछ भी हुआ, तो वहां पे एक लाख रुपए एक्स्ट्रा आपके पास आ गया, साथ में थोड़ा सा मार्केट भी करेक्ट हो गया। अब आपने उस एक लाख रुपए को इन्वेस्ट कर दिया मार्केट में लमसम में। अब हमने मान लिया कि ठीक है, आपने मार्केट करेक्शन पे इन्वेस्ट किया, नौ साल का पूरा टाइम पीरियड बचा, क्योंकि एक साल तो हमने इन्वेस्ट कर, एक साल पहले शुरू किया था, दूसरे साल में एक लाख रुपए आया, तो मार्केट करेक्शन से मुझे एक्स्ट्रा रिटर्न्स नहीं मिले, ये भी मैंने यहाँ पे माना, लेकिन वो जो एक एक्स्ट्रा एक लाख रुपए है वो अगले नौ साल तक तो इन्वेस्टेड रहा।
और उस पर भी बीस परसेंट से कंपाउंडिंग हुई तो पांच लाख रुपए तो मुझे ऐसे ही बैठे बैठे बन गए, तो पांच लाख रुपए और कॉर्पस में ऐड हो गए मेरा। इसी तरीके से, इसीलिए और इसी तरीके से अगर हर साल थोड़ा बहुत पैसा आप लमसम करते चलते हो SIP के साथ, तो आपको पता भी नहीं चलेगा कि आपने एक्स्ट्रा investment की। आपको रिटर्न पे हो सकता है उससे बहुत ज्यादा फर्क ना पड़े, रिटर्न आपके बढ़े नहीं, लेकिन टोटल जो कॉर्पस वैल्यू है वो आपकी बढ़ जाती है उससे, क्योंकि आपका इन्वेस्टेड अमाउंट बढ़ जाता है। ये आप लोग ध्यान नहीं देते हो। ज्यादातर लोगों का माइंडसेट ये होता है कि हम लमसम investment कर रहे हैं तो हमें रिटर्न ज्यादा मिलना चाहिए। नहीं, हम लमसम investment कर रहे हैं तो हमें रिटर्न ज्यादा मिले ना मिले उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन इन the end पैसा हमें ज्यादा जरूर मिलेगा, कॉर्पस हमें ज्यादा जरूर मिलेगा। और इसीलिए SIP प्लस लमसम की जो स्ट्रेटजी होती है वो बेस्ट होती है। अगर ज्यादा डिप में इन्वेस्ट कर दिया तो रिटर्न तो अच्छे हो ही जाते हैं, लेकिन क्योंकि इन्वेस्टेड अमाउंट बढ़ जाता है, SIP कर रहे थे वो इन्वेस्टेड अमाउंट है, प्लस लमसम जितना डालेंगे तो इन्वेस्टेड अमाउंट इंक्रीज होगा, और इन्वेस्टेड अमाउंट इंक्रीज होगा तो उस पर कंपाउंडिंग भी तो ज्यादा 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 होगी, तो इन the end corpus भी तो ज्यादा बढ़ेगा। तो ये चीज है जो लोग नहीं इसको कैलकुलेट करते हैं अपनी कैलकुलेशन में। अगर इस तरीके से अगर आप इन्वेस्टेड investment करते हैं तो आपके जो गोल्स हैं वो और ज्यादा जल्दी भी अचीव होते हैं और आपके गोल्स अचीव होने के चांसेस और ज्यादा बढ़ भी जाते हैं। तो जरूर इस चीज को ट्राई करिए, इस चीज को अप्लाई करिए, रिटर्न बढ़ाने के लिए नहीं, इन the end corpus, पैसा को बढ़ाने के लिए। और अगर बीच बीच में अगर 5-10 परसेंट या 15 परसेंट का किसी बाहरी रीजन के कारण करेक्शन मार्केट में मिल जाता है, तब तो करें ही करें investment, तब तो लमसम करें ही करें। लेकिन अगर नहीं भी करेक्शन मिलता है और अगर एक्स्ट्रा पैसा आपके पास आ जाता है जिसकी जरूरत नहीं है, उसको जरूर मार्केट में डाल दें। लेकिन एक बात जरूर ध्यान रखें, लमसम करने के लिए अपने SIP को कभी भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करें। बहुत सारे लोग होते हैं जो कि SIP को बंद कर देते हैं, जब मार्केट गिरेगी तभी मैं लमसम investment सिर्फ करूंगा। ये गलती नहीं करें, SIP को कॉम्प्रोमाइज नहीं करें। SIP के एक्स्ट्रा वाला जो पैसा होता है, एक्स्ट्रा इनकम कहीं से अदर इनकम आ जाती है, उसको लमसम इन्वेस्ट करें। SIP को कॉम्प्रोमाइज करके कभी भी लमसम investment ना करें। उम्मीद है इंफॉर्मेशन हेल्पफुल होगी। investment करते रहे, SIP लमसम करते रहे, बड़ा पैसा बनाए। कोई क्वेश्चन क्वेरी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ लें।